हेलो दोस्तों, Study4CSE पर आप सबका स्वागत है। अब 67 BPSC की डेट निर्धारित हो गई है 30 अप्रैल। तो अब हम आज देखेंगे 67 BPSC जो है इसकी क्या रणनीति होनी चाहिए और कैसे इसे पास करें, क्योंकि जो अभी 66 BPSC हुआ है उसमें मैंने 112 नंबर लाए हैं और जनरल की कट ऑफ 108 गई है जो अभी तक की हाईएस्ट है। हमेशा 97 98 रहा करती थी, लेकिन इस बार 108 गई है। अब हमें जो टारगेट करना है 110 प्लस का टारगेट करना है, 110 तो लाना ही लाना है, इससे नीचे नहीं लाना है। अब ये कैसे लाएंगे, इसकी क्या Strategy होनी चाहिए, इसी बारे में आप लोगों से बात करूंगा। अब ये देखिए Prelims BPSC Prelims में क्या-क्या पूछा जाता है। तो इसमें जो पूछा जाता है सबसे पहले सबसे पहले history, geography, polity, Indian economy, science और एनवायरनमेंट, प्लस जो आता है बिहार स्पेशल से कुछ क्वेश्चन और कुछ करंट अफेयर से, और 10 क्वेश्चन मैथ के आते हैं। इसमें जो सबसे बड़ा सेक्शन है वो है हिस्ट्री का, लगभग 35 से 40 क्वेश्चन प्लस करंट अफेयर। इसमें 30 प्लस तो हमेशा रहे, मतलब 150 में से 70 नंबर यही हो गए, 40 हिस्ट्री के, 10 करंट अफेयर और 10 मैथ मान लो तो 80 क्वेश्चन हो गए टोटल बिहार पीसीएस में जो पूछे गए। मतलब अगर आप एक तरह का 50% क्वेश्चन ऐसे ही हो जा रहा है, हिस्ट्री, करंट अफेयर और 10 क्वेश्चन मैथ। आपको साइंस अगर इसमें मिला लेंगे तो आपका कट ऑफ भी क्लियर हो रहा है। लगभग 30 क्वेश्चन इसमें से आते हैं, तो 80 और 30 जाके 110, और 110 के आसपास इस बार कट ऑफ जाना है। हमें कहाँ फोकस करना है? हिस्ट्री पे, उसके बाद करंट अफेयर, मैथ और साइंस, इन चारों पे बहुत ज्यादा फोकस करना है। प्लस पॉलिटी हो सके बढ़िया तो हमें पॉलिटी भी अच्छी करनी है हमें, क्योंकि हम 3-4 सेक्शन जो हमें मजबूत करना होगा। बिहार में इकोनॉमी से बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एनवायरनमेंट से बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्लाइमेट चेंज का Mains में पूछा जाता है, लेकिन Prelims में तो एनवायरनमेंट से क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, और इकोनॉमी से 8-10 क्वेश्चन आ गए तो आ गए। पॉलिटी का रहता है सेक्शन 15-20 क्वेश्चन के आसपास रहता है, लेकिन जो हिस्ट्री, साइंस, करंट अफेयर, इन तीनों का बहुत बड़ा सेक्शन है, लगभग 40, 30, 30, कभी-कभी तो करंट अफेयर 35 भी आए हैं, जैसे इस बार हुआ है लगभग 35 क्वेश्चन थे। तो आपको जो इस बार करना है वो हिस्ट्री, करंट अफेयर और बिहार स्पेशल के साथ जनरल साइंस, इस पे फोकस करना है। अब हम देखेंगे इसके लिए क्या-क्या रिसोर्सेस फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि अभी 75 दिन के आसपास है, इससे क्या रणनीति आप बनाएं।
तो जो बिहार स्पेशल के लिए फॉलो करो, मैंने जो फॉलो किया वो लूसेंट का एक बिहार सामान्य ज्ञान। इसमें एक फायदा हो रहा है कि इसके साथ आपकी जो प्राचीन इतिहास एंशियंट हिस्ट्री है वो भी कवर हो जाएगी, इतने अच्छे से इसमें बताया है। और आप जिस तरह पूछा जाता है बिहार में कि एंशियंट और मॉडर्न को ज़्यादा फोकस किया जाता है, मेडिवल से बहुत कम क्वेश्चन आते हैं, तो आप एंशियंट और मेडिवल को बाद में पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि एंशियंट तो यहीं पढ़ लेंगे और मेडिवल मेरे हिसाब से मत ही पढ़ें, क्योंकि क्वेश्चन दो तीन आते हैं, मेहनत बहुत ज़्यादा है। आपको यहाँ एंशियंट कवर हो जाएगा, साथ साथ बिहार स्पेशल भी कवर हो रहा आपका। अब हमको हिस्ट्री में केवल मॉडर्न पढ़ना पड़ेगा, याद रखना मैंने ऐसे ही किया था, क्योंकि अब समय कम है तो हमें एक रणनीति के तहत पढ़ना होगा। तो यहाँ से हमें एंशियंट हिस्ट्री कवर हो जाएगी और बिहार स्पेशल इस बुक से तो बहुत अच्छे से दिया गया है, ज़्यादा मोटी बुक नहीं है, कवर हो जाएगा, इसी से मैंने किया था। एक बुक और आती है बिहार समग्र, आप लोगों ने केबीसी नैनो को देखे हुए, बहुत फेमस बुक है, इसको भी कर सकते हैं। इसको मैंने इस बार देखा था, एक मेरा फ्रेंड लिया था, अच्छी बुक है, लेकिन मैंने इसको फॉलो नहीं किया था, लेकिन बुक अच्छी है। लूसेंट भी फॉलो कर सकते हैं, बिहार समग्र भी, जो आपके मन में आए। इसकी इंग्लिश वर्जन भी आती है और उसकी भी इंग्लिश वर्जन आती है, जो आप हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम में फॉलो करें। फिर बिहार स्पेशल के बाद अब बिहार करंट के लिए तो एक केबीसी नैनो, इसको मैंने पिछली बार भी लिया, इस बार भी खरीदा था, लेकिन तेईस जनवरी को पेपर टल गया, ये उसी का तेईस जनवरी के लिए लिया था, ये उसी का कवर है ये, और ये हटा ना होता तो इसी का इस बार फोटो डाल दिया हूँ कि इसी से हमें पढ़ना था, लेकिन अब हट गया तो अब दूसरा निकालेगा जाके मार्च के आसपास केबीसी नैनो का दूसरा आएगा। हमें बिहार करंट के लिए, बिहार करंट के लिए सबसे अच्छी बुक मुझको लगी है केबीसी नैनो की, बाकी और बहुत बुक है करंट के लिए, तो मुझे बिहार वार्षिकी का ये केबीसी नैनो का बहुत अच्छा है, आप लोग भी यही फॉलो करें। इसके अलावा एक आती है स्पर्धा पब्लिकेशन की, ये आपको पास कम टाइम हो, जैसे एक मंथ पंद्रह दिन, तब इसको फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छे से बहुत ही छोटे में समझा देता है ये, और खास करके करंट के लिए बहुत अच्छी बुक है। और इसमें करंट के साथ साथ बिहार स्पेशल भी कवर होता है। अगर आपके पास टाइम है तो ये लूसेंट बिहार प्लस बिहार वार्षिकी, ये दोनों फॉलो करें। अगर आपके पास बहुत कम समय बचता है, आप कहीं जॉब वॉब करते हैं, तब आपके लिए ये स्पर्धा पब्लिकेशन, ये दोनों बुक का एक बुक में है और ये बहुत ज़्यादा मोटी नहीं है, बहुत ही प्रिसाइज ढंग से बहुत ही पतले में बताया गया है। अब हमारा Bihar special plus Bihar current cover हो गया। नेक्स्ट जो हम अब पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हिस्ट्री।
हिस्ट्री में क्या, तो अब हम लोगों ने लूसेंट से एंशिएंट हिस्ट्री कवर कर ली, मेडिवल पूछा नहीं जाता, मेडिवल से कभी कभार तीन क्वेश्चन आए तो कभी चार या मैक्सिमम पांच छह क्वेश्चन से ज्यादा नहीं आने वाले। उसको मेरे हिसाब से उतना मेहनत करने से अच्छा छोड़ दो, फोकस करो मॉडर्न पे, जहां से पंद्रह क्वेश्चन के आसपास बन रहे हैं, कभी कभी बीस क्वेश्चन अकेले मॉडर्न बना रहा है, बीस क्वेश्चन के आसपास मॉडर्न। मॉडर्न का जो मैंने फॉलो किया है, एक परीक्षा दृष्टि की आती है, ये UPPCS के लिए ज्यादा फेमस है, लेकिन ये मॉडर्न के लिए सारे एग्जाम के लिए बहुत ही बेहतर है। खास करके मुझको जो लगा UPPCS तो बहुत बढ़िया है, लेकिन बिहार के लिए भी मैंने इसी से किया था, परीक्षा दृष्टि आधुनिक भारत का इतिहास, इसकी इंग्लिश और हिंदी दोनों में आती है। आप मॉडर्न के लिए, खास करके मॉडर्न का Prelims के लिए, तो ये बहुत अच्छी बुक है, आप इसको फॉलो करें मॉडर्न के लिए। ठीक, अब आपके पास क्या क्या हो गया, हिस्ट्री कवर हो गई, क्योंकि आप एक का एंशिएंट हिस्ट्री का लूसेंट से कवर कर लिए, मॉडर्न यहाँ से कवर लिए, परीक्षा दृष्टि, मेडिवल मेरे हिसाब से ना ही पढ़ें तो सही रहेगा। नेक्स्ट आपका जो होता है, हाँ अगर आप चाहें तो घटना चक्र भी फॉलो कर सकते हैं हिस्ट्री के लिए। जैसे अगर आपके पास बुक ये नहीं मिल रही है परीक्षा दृष्टि, ये यूपी में ज़्यादा फेमस है और आप दिल्ली में रहते हैं तो दिल्ली में भी मिल जाएगी, लेकिन बिहार में ना मिले तो घटना चक्र तो हर जगह मिल जाएगी, तो घटना चक्र भी फॉलो कर सकते हैं, ये भी अच्छी बुक है। लेकिन ये बुक मतलब क्वेश्चन वाइज दिया गया है और इसमें पहले पढ़ाया गया, लास्ट में क्वेश्चन वाइज दिया गया है, तो आप दोनों में से कोई फॉलो कर सकते जो आपको लगे। हिस्ट्री का आप करने के बाद नेक्स्ट ज्योग्राफी आता है। अब ज्योग्राफी के लिए बिहार में जो कुछ आता है बिहार ज्योग्राफी से क्वेश्चन आता है, थोड़ा बहुत आता है नेशनल ज्योग्राफी, इंटरनेशनल ज्योग्राफी, लेकिन Mains में एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है और optional के तौर पे अगर आप चाहें तो ज्योग्राफी को हटा भी सकते हैं, ऐसा है, लेकिन आप Prelims के लिए पढ़ना पड़ेगा। तो एक बुक आती है महेश कुमार वर्णवाल की, ये मुझको बहुत ही अच्छी बुक लगी है, मैं इसी से भूगोल ज्योग्राफी पढ़ के गया था। आप लोग इससे फॉलो कर लेना महेश कुमार वर्णवाल की बुक, इससे ज्योग्राफी पूरी कवर हो जाएगी। इसके अलावा ज्योग्राफी मेरे हिसाब से आपको ज़रूरत ही नहीं पढ़ने की, आप ज्योग्राफी इसके अलावा कहीं से कुछ मत पढ़िएगा, क्योंकि टाइम नहीं, हमको तीन महीने मुश्किल से बचे हैं या पचहत्तर दिन बचे हैं। अब हमको नेक्स्ट जो पॉलिटी, तो पॉलिटी के लिए सबसे बेहतर वो इंडियन पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत, ये चाहे UPSC, बिहार पीसीएस, UPPCS कोई भी हो, फॉलो किया जाता है इंडियन पॉलिटी को। इंडियन पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत को। अब लक्ष्मीकांत को आपको अगर पढ़ लिए हैं तो ठीक है, और ना पढ़े हो तो एक बार जैसे फंडामेंटल राइट देख लेना, संसद देख लेना, पंचायती राज देख लेना, ये सब देख के जाना। आप वैसे ज़्यादातर जो तैयारी में होते हैं वो लक्ष्मीकांत को एक बार पढ़े होते हैं तो आपको पता ही होगा, तो आप एक बार इंडियन पॉलिटी को दोबारा इसी को फॉलो करना, लक्ष्मीकांत को ही पॉलिटी के लिए।
नेक्स्ट जो आपको आता है साइंस, क्योंकि साइंस में इस बार थर्टी प्लस क्वेश्चन रहे, कभी-कभी तो ऐसा हुआ है थर्टी फाइव आए हैं। तो आपको इसमें से कोशिश करना है कि हमें इसमें सत्ताईस अट्ठाईस तो पैंतीस में सही करना है। इस बार जैसे प-, लगभग तीस क्वेश्चन थे तो मेरे लगभग सत्ताईस क्वेश्चन सही हुए, हुए हैं केवल और केवल साइंस से। मतलब मेरा यहाँ से एक बहुत ही बूस्ट हो गया। आपको अब साइंस के लिए इसमें ये आती है इंग्लिश में, ये आती है हिंदी में, एनसाइक्लोपीडिया जनरल साइंस। इसमें कुछ चैप्टर हैं जैसे बायोमोलिक्यूल और जो केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, इन दोनों को जरूर पढ़ना है। इन, इन्हीं दोनों से क्वेश्चन आएंगे, ज्यादातर जो क्वेश्चन आएंगे। मैं इसमें से कुछ चैप्टर आपको लास्ट में हो सकता है जनरल साइंस का बता दूं जो इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है, उसको अपने एक किसी वीडियो में पढ़ा भी दूंगा। साथ ही साथ जनरल साइंस की इन दोनों में से जो जो इंपॉर्टेंट हैं वो खा-, अ, जैसे bio, biomolecule, chemistry in everyday life और, अ, इसमें बायोलॉजी में, बायोलॉजी में इसमें अलग-अलग करके दिया गया है ह्यूमन स्ट्रक्चर के बारे में, जैसे एक में आ गया उत्सर्जित तंत्र, फिर एक में आ गया है कोशिका के बारे में, ऐसे ऐसे अच्छे से बताया गया है। आप साइंस के लिए मैं यही फॉलो करता हूँ, आप लोगों से भी एक बुक देखिए, अच्छी लगे तो फॉलो कीजिए। मेरे हिसाब से इससे अच्छी बुक मुझे बिहार पीसीएस, यूपी पीसीएस कोई भी वो जिसमें साइंस पूछी जाती है, टेक्नोलॉजी नहीं, साइंस के लिए सबसे बेहतर बुक है ये बुक। सामान्य में हिंदी इंग्लिश दोनों में आती है, जो आपको लगे वो फॉलो, फॉलो कर लीजिए। साइंस के बाद आपको आता है कि इंडियन इकोनॉमी किससे पढ़ें, भारतीय अर्थव्यवस्था। अर्थव्यवस्था से आपको ज्यादा फोकस करके नहीं पढ़ना है क्योंकि इंडियन इकोनॉमी से क्वेश्चन आ-, सात आठ आते हैं, जिसमें से चार और पांच, अगर दस क्वेश्चन आए तो पांच क्वेश्चन के आसपास हो जाता है budget plus economic survey. Economic survey पूछ लेता है ये पांच क्वेश्चन बचे, पांच क्वेश्चन, और पांच क्वेश्चन में से लगभग तीन क्वेश्चन पूछ लेता है मनी एंड बैंकिंग से, और एकाध क्वेश्चन आ जाता है नेशनल इनकम से, एक क्वेश्चन अदर वो करंट से हो सकता है। वो आप जो फोकस करना है वो आपको पढ़ना है, पहली बात economic survey, Bihar plus India दोनों, और इंडिया अगर ना हो सके तो बिहार का तो पक्का पढ़ना है क्योंकि Mains में ही काम आ जाएगा आपको। तो इकोनॉमिक सर्वे आप पढ़ लेना। इसके, इसके अलावा इकोनॉमिक के लिए मैं कोई बुक रिकमेंड नहीं करूंगा कि मैं खुद नहीं करता हूं। इकोनॉमिक सर्वे आप लोग पढ़ लेंगे। उसके बाद आप लोग बजट, और बजट बिहार इंडिया दोनों ये कंपलसरी है। बजट का दो हज़ार बाईस का बिहार के साथ साथ इंडिया भी, ये दोनों कंपलसरी है। इकोनॉमिक सर्वे आप बिहार का पढ़ लीजिए तब ठीक है, और इंडिया का पढ़ लेते हैं तो बहुत अच्छा है। आप इकोनॉमिकली, इकोनॉमिक सर्वे हो गया, बजट हो गया इकोनॉमिकली, साथ में आपको केवल किसी बुक से, चाहे रमेश सिंह या कोई बुक आपके पास हो, एनसीईआरटी से भी आप दो चैप्टर जरूर पढ़ के जाएंगे। एक आएगा नेशनल इनकम, इसमें जो आता है जीडीपी या एनएनपी, जीएनपी, ये सब कर का इन सबको कभी कभार BPSC पूछ लेता है। तो पहला नेशनल इनकम ये आप पढ़ लिए, ये चैप्टर आपको budget, economic survey plus national income और प्लस मनी एंड बैंकिंग, ये वाला चैप्टर इस बार मैं मनी एंड बैंकिंग से अगर 10 क्वेश्चन में से 4 क्वेश्चन मनी बैंकिंग से पूछा, लगभग पूछा गया था और मैं चारों चारों सही करके आया था। आपको इकोनॉमी में कोई बुक फॉलो नहीं करनी, budget Bihar plus India, economic survey Bihar plus India, उसके बाद national income plus money and banking, बस। और कुछ इंस्टीट्यूशन अगर फॉलो कर सकें तो वो पूछ लिया जाएगा, कभी कभार एक दो क्वेश्चन आ जाता है तो इंस्टीट्यूशन आप पढ़ लीजिएगा। इकोनॉमी यहाँ पे आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको नेक्स्ट जो बच रहा है वो environment and ecology. Environment ecology Bihar में बहुत कम पूछा जा रहा है, बहुत कम। अब आप एनवायरमेंट इकोलॉजी के लिए कोई एक्स्ट्रा बुक फॉलो करें और इसमें 15-20 दिन दें, ये मुझे समझ में नहीं आया। आपके लिए इसके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किसी का भी उठाओ जो बिहार में पूछा गया हो और वो बहुत कम ही, मतलब ज़्यादा क्वेश्चन आए ही नहीं है, तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा के पढ़ लीजिए। हाँ, अगर आपके पास टाइम हो तो मैं एक बुक फॉलो करता हूँ और ये है एक्सेस पब्लिशिंग की एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी, नीरज नचिकेता की। ये हिंदी में आती है, इंग्लिश में भी आती है और मुझको एनवायरनमेंट के लिए सबसे बेहतर बुक लगी है। आप UPSC दे रहे हैं, UPPCS दे रहे हैं, UPPCS में तो बहुत पूछा जाता है एनवायरनमेंट, लेकिन बिहार में उतना ज़्यादा नहीं पूछा जाता। तो आप अगर कोई भी ऐसी बुक उठा के पढ़ लें, या जो बिहार स्पेशल होता है उसमें जो लास्ट में एनवायरनमेंट का दे रहता है वो भी पढ़ लेंगे तो भी सही रहेगा। बिहार स्पेशल जो ये केबीसी नैनो, इसमें एक पार्ट होता है लगभग 8-10 पेज का कि उसमें एनवायरनमेंट का दिया रहेगा, वो भी पढ़ लेंगे तो सही रहेगा, जो आपको समझ में आए। या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनवायरनमेंट के देख लीजिएगा, एनवायरनमेंट का हो जाएगा कंप्लीट। अब आपको नेक्स्ट करना है जो 10 क्वेश्चन मैथ, उसमें 10 में 10 सही करना, 10 में 10 सही करना है, कुछ भी हो जाए आप एक भी गलत नहीं कर सकते। मेरा पिछली बार 9 गलत था, एक क्योंकि बहुत ज़्यादा उसमें कैलकुलेशन था इसलिए गलत हो गया है, 9 मेरा सही था। आप लोग भी कोशिश कीजिए 10 का 10 सही करें, नहीं तो एकाध अगर इधर उधर गलत हो रहा है तो। और इसके लिए जो आपको सबसे बेहतर बुक है वो एल के झा की, इसमें एक बेसिक भी दिया गया है जो आपको 10 क्वेश्चन नंबर साथ साथ जब इसे आप पढ़ लेंगे ना तो जो Mains में 72 नंबर का स्टैटिक्स आता है वो 72 का 72 अंक मिल रहा है, वो ये 72 का 72 Mains में आपका पक्का हो जाए क्योंकि आपने पहले से तैयारी की है। तो इसके लिए ये एल के झा बुक मुझको अच्छी लगी। इसके अलावा एक अरिहंत की बुक आती है, वो भी फॉलो कर सकता है, क्योंकि इस बार जो क्वेश्चन उठाए आए थे वो अरिहंत से उठाए थे, लेकिन जो बुक अच्छी है वो स्टैटिक्स की एल के झा की। आप इसके लिए ये बेसिक मैथ भी कराता है, साथ साथ जो Mains में पूछा जाएगा वो भी करा जाएगा। तो 10 क्वेश्चन के अलावा ये प्लस में आपका हो जाएगा स्टैटिक्स के लिए, आप ये कर लेंगे। अब करंट के लिए, करंट के लिए कई बुक अच्छी है, लेकिन मैंने जो देखा बिहार के लिए और यूपी के लिए स्टेट पीसीएस के खासकर एडुटेरिया का जो करंट अफेयर्स आ रहा है ये अच्छा आ रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है कि स्टेट पीसीएस के लिए अच्छा देता है, मतलब आप फॉलो कर लीजिए, इंग्लिश हिंदी दोनों में आ रहा है। अगर आप किसी स्टेट पीसीएस दे रहे हैं तो एडुटेरिया करंट अफेयर्स अच्छा है, लेकिन UPSC के लेवल का नहीं है, लेकिन BPSC के लेवल का तो बहुत अच्छा नेशनल करंट अफेयर ये हो जाएगा आपका बहुत अच्छे। इसके अलावा अगर आप ये, अब हमारा लगभग हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, साइंस हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, प्लस बिहार स्पेशल हो गया, तो अब हम सब पढ़ लेंगे तो कुछ प्रैक्टिस भी करके जाएंगे। तो एक आती है ऑब्जेक्टिव बिहार, ये स्पर्धा पब्लिकेशन की मैंने लास्ट टाइम 5 से 6 दिन केवल इसी के क्वेश्चन किए थे, आप विश्वास नहीं करेंगे, मेरा बहुत हेल्प किया था इसको स्पर्धा प्रकाशन का। ये इस बार के लिए जो 23 जनवरी के लिए उसके लिए आया था, लेकिन अब हट गया तो हो सकता है दोबारा देगा। आप इसके लिए हिंदी इंग्लिश दोनों में आता है, इन दो के लिए प्रैक्टिस के लिए प्लीज जरूर से जरूर इस्तेमाल कीजिए। आपसे 10 से 15 क्वेश्चन डायरेक्ट मिल जाता है, मेरे साथ तो हुआ है। तो मैं ये कहूंगा आप स्पर्धा प्रकाशन का वस्तुनिष्ठ बिहार आप जरूर करके जाएं। इसके अलावा अगर आपके पास टाइम होगा तो एक आती है लक्ष्य BPSC, ऐसे इस बार होगा लक्ष्य BPSC 2022, एरियन का पिछली बार का है 66 के लिए। इसमें 25 सेट टोटल रहेंगे। आप इसमें से अगर 10 सेट भी कर गए ना तो आपको टाइम मैनेजमेंट में कोई दिक्कत नहीं होगी, और क्वेश्चन का एक लेवल आपको पता चल जाए कैसे आता है, गोले भरने में कोई दिक्कत नहीं होगी, आपका प्रैक्टिस बन जाएगा, क्योंकि इसमें ओएमआर सीट भी देता है। तो आप अगर टाइम होगा तो लक्ष्य भी पे। इसके अलावा अगर आप नहीं ये चाहते कि लक्ष्य का, तो आस्था आईएएस एक कोचिंग है, उसको वो टेस्ट कराता है, तो टेस्ट का ऐसे दुकानों पे मिल जाता है, जो 15-20 टेस्ट कराता है उसको ले लीजिएगा। 5-6 टेस्ट मैंने पिछली बार उसके ज़्यादा नहीं किए थे, 5-6 टेस्ट खास करके जो सेक्शनल वाले वो उठा के उसी को एक बार पेपर बैठ के आराम से 2 घंटे लगा के कर लेना। उसके अलावा मुझे नहीं लगता आप इतना अगर फॉलो कर लिए तो आपको मतलब कोई रोक ही नहीं सकता है कि आपका 110 प्लस ना आए। मैं तो 120 भी कह सकता हूं कि बड़े आराम से अगर इतना आप फॉलो, क्योंकि मैं खुद इतना नहीं कर पाया हूं, क्योंकि मैं जितना इसमें बताया हूं, लेकिन मैं कुछ चीजें जैसे जैसे इसमें जो दो दो बुक है वो नहीं, मैंने जो जो बॉल फॉलो किया है वो बता दिया कि कौन कौन से लिए आपके लिए जरूरी है। साइंस के लिए मैंने अरिहंत का बताया, हिस्ट्री के लिए मैंने परीक्षावाणी का का बता दिया ये, और एंशिएंट के लिए आप लूसेंट वाला ही फॉलो कर लें।
इंडियन पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत हो गया, इकोनॉमी के लिए budget and economic survey, environment के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, स्पेशल के लिए केबीसी नैनो, बिहार स्पेशल है, करंट अफेयर के लिए एडुटेरिया, दस क्वेश्चन जो मैथ है और एल के झा बुक। आप इतना कर लेंगे ना तो कोई रोक ही नहीं सकता कि आपको कि आपका सिलेक्शन ना हो। आपका बड़े आराम से कोई बिना टेंशन आप रहें, आप Mains की तैयारी करेंगे क्योंकि आपका 110 115 प्लस बन रहा होगा। तो आप प्लीज इतना फॉलो कीजिए और साथ आपको लगे कि मैं कुछ अच्छा बता रहा हूं तो प्लीज अपने दोस्तों को शेयर करें और उनसे बोलें सब्सक्राइब करें। आप लोग लाइक मेरे कीजिए, साथ साथ कमेंट करके बताइए कि इससे आपको कुछ अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।